और एक तारिक को दो बजे से, एक फरवरी दो बजे से धिरेंदर सास्त्री जी के स्रीमुख से ये कथा का प्रारंब होगा। हम आपको बता सकते हैं कि जो मुर्ती अजुध्या जी में लगी है, उसकी एक बहुत बड़ी रिप्लिका इस कथा पंडाल में लोगों को देखने को मिलेगी। और जिन लोगों ने वो बनाया है, वो कमपनी कौन सी है? जो स्री श्याम दर्वार के नाम से वो संस्ता है, जो ये काम करते हैं, उन्होंने बहुत सुन्दर उस पे काम किया है। और एक और बात है इस कथा में कि इस मंच पे जो दिल्ली के प्रमुख मा के मंदिर हैं, माई कालिका, माई जंडे वालान, छतरपूर, ऐसे जो कुछ प्रमुख मंदिर हैं और खाटु श्याम, ये सब कुछ हम लोग यहाँ पे इस मंच पे आपको देखने को मिलेंगे, उनकी भी स्वरूप रखे जाएंगे, और ये कथा तीन दिन तक चलेगी, एक फरवरी, दो फरवरी और तीन फरवरी, सभी को आने के लिए हम प्राठना करते हैं, लोगों में कोई कन्फ्यूजन ना हो, इसलिए मैं मीडिया के थुरू बताना चाहता हूं, कि यहाँ आने के लिए किसी पास की आवशक्ता नहीं है, यहाँ सब को निशुल्क और बिलकुल अराम से बैठने के लिए, हमें यह बात कहते हुए बड़ी अच्छा लग रहा है, कि हम लोग अब तक देश का सबसे बड़ा पंडाल लगाएंगें, यह टोटल इसकी चोड़ाई लगभग दो सौ साट फिट है, और इसकी लंबाई साथ सौ फिट है, तो आमतोर पे तो जो हैंगर होते हुँ सौ फिट के होते हैं, मगर यह हमारा हैंगर 155 फिट का एक हैंगर है, और दो जो 50-50 फिट के और लगे है उसके आधार पे 67 फिट के तो ये हम लगभग धाई लाख लोग तो इसके अंदर बैठेंगे ऐसी ब्यवस्ता पहली बार हम लोग कर रहे हैं